Film Jai Bhim के नाम एक और बड़ी उपलब्धि हासिल हुई है। डायरेक्टर के स्टोरी नैरेटिव के साथ फिल्म का एक सीन Oscar के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर दिखाया गया है। Oscar ने जय भीम का एक सीन अपने यूट्यूब चैनल पर scene at the academy section के तहत अपलोड किया है। बता दें कि ये सीन फिल्म का ओपनिंग सीक्वेंस है। बता दें कि फिल्म में सूर्या ने वकील का किरदार निभाया है और साथ ही इसे प्रोड्यूस भी किया है। इसी के साथ वह भारत की पहली ऐसी फिल्म बन गई है जिसे Oscar के यूट्यूब पर दिखाया गया है। इस सीजन में दिखाया गया है कि कुछ लोगों को एक लोकल जेल से रिलीज किया जाता है और उनका परिवार उनका इंतजार कर रहा होता है, लेकिन जैसे ही वे लोग बाहर आते हैं उनसे उनकी कास्ट पूछी जाती है। जो लोअर कास्ट के होते हैं उन्हें वहीं रोक दिया जाता है और पुलिस को सौंप दिया जाता है। इस फिल्म को काफी अच्छा रिस्पॉन्स भी मिला था। टू डी एंटरटेनमेंट ने ट्विटर पर इस वीडियो को शेयर करते हुए लिखा, जय भीम Oscar के यूट्यूब चैनल पर जय भीम को दिखाया गया। सभी इस बड़ी उपलब्धि पर मेकर्स को बधाई दे रहे हैं। बता दें कि जय भीम अमेजॉन प्राइम में पिछले साल रिलीज हुई थी और फिल्म काफी सुर्खियों में रही थी। फिल्म का हिस्सा होने और इसे प्रोड्यूस करने को लेकर सूर्या ने कहा था कि वह इस फिल्म का हिस्सा होने की वजह से काफी गर्व महसूस कर रहे हैं। इसके जरिए न्याय, साहस और विश्वास की कहानी को दिखाया गया है। फिल्म में सूर्या को आदिवासी समुदायों की जमीन के लिए लड़ने वाले वकील की भूमिका में दिखाया गया है। जय भीम सूर्या की दूसरी फिल्म थी जो डायरेक्ट ओटीटी पर रिलीज हुई थी। इसके अलावा ये उनकी बतौर प्रोड्यूसर तीसरी फिल्म है। बता दें कि इससे पहले भी सूर्या की ये फिल्म कई रिकॉर्ड्स अपने नाम दर्ज करवा चुकी है। इसे आईएमडीबी पर 9.6 रेटिंग मिली थी। इसी के साथ इसने कई बॉलीवुड और हॉलीवुड की हाई रेटेड फिल्म्स को भी पीछे छोड़ दिया था। इसके अलावा इसे सर्वश्रेष्ठ गैर अंग्रेजी भाषा फिल्म की श्रेणी में गोल्डन ग्लोब्स 2022 में नॉमिनेशन भी मिला था।